Good evening students, God bless you all. और आज हमारा नया टॉपिक accounting ratio बहुत ही इंपॉर्टेंट, और बोर्ड में इसके क्वेश्चन चार मार्क्स का तो लॉन्ग क्वेश्चन आता है और दो मार्क्स के एमसीक्यूज भी बोर्ड में देखने के लिए मिलते हैं। यानी कि टोटल इस चैप्टर का जो वेटेज है वो छह मार्क्स का है। छह मार्क्स का यहाँ पे है और छह मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल में, यानी कि बारह मार्क्स का चैप्टर है ये अपने अपने आप में। और हो सकता है एक दो तीन वो आपसे वो इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन भी पूछ ले, तो ये क्वेश्चन अपने आप में बारह से पंद्रह नंबर का चैप्टर आपको दिला देता है। थोड़ा सा अगर ध्यान दें, वैसे होता क्या है रेशो, रेशो बेसिकली क्या होता है, अर्थमेटिकली एक्यूरेसी को बताता है। मीनिंग ऑफ accounting ratio को पढ़ते हैं। Accounting ratio, ratio is an arithmetically expression of the relationship between two interdependent और related item. Ratio when be calculated on the basis of accounting information are called accounting ratio. जो हमारी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन को बताता है, इसलिए इसको हम accounting ratio भी कहते हैं। Accounting ratio may be express on the arithmetically relationship between two accounting variables, यानी कि दो accounting वेरिएबल्स का अर्थमेटिकली एक्यूरेसी बताता है। है क्या, जैसे अगर मैं वैसे बताऊं, जैसे घर में चाय बनाते हैं तो चाय का जो रेशो होना चाहिए वो टू इस टू वन होना चाहिए। टू इस टू वन की बात करें, दो कप दूध और एक कप पानी, है ना, और टू इस टू वन का रेशो अगर हम और बोलते हैं तो भैया दो कप चाय बना रहे हो तो एक चम्मच चीनी, सॉरी दो चम्मच चीनी और एक चम्मच चाय पत्ती का रेशो अच्छा बनता है। बाकी आप मसाले वसाले भी डालते ही हो, लेकिन खैर यहाँ पे हम चाय बनाने के लिए तो आए नहीं है। लेकिन अगर बात करते हैं टाइप ऑफ accounting ratio, तो accounting ratio की बात करते हैं तो accounting ratio आपको जो आपके सिलेबस में है वो चार तरीके के हैं। कितने तरीके के हैं? चार। पहला रेशो जो आता है वो आता है लिक्विडिटी रेशो, जो हमारी लिक्विड पोजीशन को बताता है। जो लिक्विड पोजीशन हमारे पास कैश किस मात्रा में है, हम अपनी जो पोजीशन है किस पोजीशन पे हम बैठे हैं। तो इसमें दो रेशो देखने के लिए मिलते हैं। बेसिकली ये शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल नीड्स को पूरा करता है। These ratio show the ability of the enterprises to meet its short term financial obligation. Important liquid ratio is current ratio and liquid ratio. तो जो हमारा लिक्विड रेशो, जो लिक्विड रेशो होता है वो शॉर्ट टर्म पोजीशन को बताता है। लिक्विड रेशो क्या होता है? शॉर्ट टर्म पोजीशन को बताता है। इसमें दो accounting ratio देखने के लिए मिलते हैं, एक मिलता है आपको करंट रेशो, एक मिलता है लिक्विड रेशो। करंट रेशो का जो फार्मूला होता है वो होता है current assets upon current liability, और लिक्विड रेशो का फार्मूला होता है liquid assets upon current liability. ठीक है, तो करंट एसेट्स क्या है और करंट लायबिलिटीज क्या है? करंट एसेट जो पूरे बारह महीने के अंदर आपकी पेमेंट हो जाती है उनको हम करंट एसेट्स कहते हैं। इसको मैं अभी थोड़ा सा आगे बढ़ाने के बाद पूरा डिफाइन करूंगा, क्या क्या चीज हमारी करंट एसेट्स में आएंगी, क्या क्या चीज करंट लायबिलिटीज में आएंगी और क्या हमारी लिक्विड एसेट्स में आएंगी। बेसिकली लिक्विड एसेट्स क्या होती है? करंट एसेट्स में से स्टॉक और इन्वेंट्री अगर माइनस कर देते हैं, इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंसेस अगर माइनस कर देते हैं तो हमारी आ जाती है लिक्विड एसेट्स। करंट लायबिलिटी तो आपको पता ही है।
जिसमें sundry creditors, provision for taxation, outstanding expenses, unearned income, ये सब आती है। अभी मैं इसे मैं लिखवाऊंगा इसको, तब आप समझ जाओगे। नेक्स्ट रेशियो देखने के लिए मिलता है सॉल्वेंसी रेशियो। सॉल्वेंसी रेशियो हमारी सॉल्वेंसी पोजीशन को बताता है कि हम अपनी पोजीशन में जो हम अपनी लायबिलिटी को पे करने के लिए सॉल्वेंट है या नहीं है, कहीं हम इंसॉल्वेंट तो नहीं है, अपने डेप्ट पेमेंट कर भी पा रहे नहीं कर पा रहे, तो ये हमारी सॉल्वेंसी पोजीशन को बताता है। सॉल्वेंसी पोजीशन क्या होती है? These ratio are the calculate to assess long term financial position of the enterprises. Solvency means ability of the enterprises to meet long term financial obligation. Important solvency ratio are, सबसे पहला आता है डेप्ट इक्विटी रेशियो, दूसरा नंबर पे आता है टोटल एसेट टू डेप्ट रेशियो, तीसरे नंबर पे आता है प्रोप्राइटरी रेशियो, फोर्थ नंबर पे आता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, फिफ्थ नंबर पे आता है डेप्ट टू कैपिटल एम्प्लॉयड रेशियो। तो सॉल्वेंसी रेशियो इजीली है। सॉल्वेंसी रेशियो क्या होता है? हमारी सॉल्वेंसी पोजीशन को बता रहा है। और इसमें कितने रेशियो आते हैं? पांच। पहला आता है डेप्ट इक्विटी रेशियो, दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा? टोटल एसेट टू डेप्ट रेशियो, तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा? प्रोप्राइटरी रेशियो, फोर्थ नंबर पे इंटरेस्ट कवरेज रेशियो और फिफ्थ नंबर पे डेप्ट टू कैपिटल एम्प्लॉयड रेशियो। अब इनके फार्मूले भी आपको मैं सिखाऊंगा, इनके फार्मूले की एक ट्रिक्स है कैसे आप इनको निकाल सकते हो, ठीक है। अगला आता है हमारा एक्टिविटी रेशियो या टर्नओवर रेशियो भी कहते हैं। टर्नओवर रेशियो जो हमारी टर्नओवर को बताता है, इसमें जितने भी रेशियोज होते हैं, यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना, ये two is to one, three is to one, one is to one इस तरह से तो आएगा ये भी, लेकिन जो टर्नओवर रेशियो होते हैं वो टाइम्स में आते हैं, इसमें आते हैं टाइम्स में, और जो प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो होते हैं वो परसेंटेज में आते हैं। तो इसमें देखें, these ratio show the how efficiency of companies using resources. Important activity ratio सबसे पहले आता है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, यहाँ पे ना टर्नओवर ज्यादा आएगा, inventory turnover ratio, trade receivable turnover ratio, trade payable turnover ratio, working capital turnover ratio, fix asset turnover ratio, net asset turnover ratio. Next आता है हमारा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, जिसको आपने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा था, gross profit ratio, net profit ratio, operating ratio, operating profit ratio. इसमें ये रेशियो कैलकुलेट होते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो में आपको जो रेशियो देखने के लिए मिलते हैं कौन कौन से मिलते हैं? Gross profit ratio, operating ratio, operating profit ratio और नेट प्रॉफिट रेशियो और return on investment. Return on investment के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं एग्जाम में, तो अब इनको डिटेल्स में बताते हैं फॉर्मूले के साथ। और जो ऑनलाइन व्यूअर्स हैं इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं क्लासेस। तो अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले जो रेशो आता है वो है liquidity ratio. Liquidity short term solvency को बताता है हमारी कि हम शॉर्ट टर्म में अपने जो लाइबिलिटीज हैं वो पूरी कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। शॉर्ट टर्म का मतलब होता है एक साल के अंदर। देखो हमारे ऑफिस में सैलरी भी देनी होती है स्टाफ को, रेंट देना होता है, बिजली के बिल देने होते हैं और कई सारे खर्चे होते हैं जो हमें देने होते हैं। क्या हम उन खर्चों को पे कर भी पा रहे नहीं कर पा रहे? बेसिकली क्या होता है, इसमें दो रेशियो कैलकुलेट किए जाते हैं, एक किया जाता है करंट रेशियो, एक किया जाता है लिक्विड रेशियो। जो करंट रेशियो होता है वो एस्टेब्लिश करता है relation between the current assets और करंट लायबिलिटी का, ठीक है ना, current assets and current liability, ये करंट लायबिलिटी को बताता है हमारे को।
करंट लायबिलिटी को बताता है। इसका फार्मूला ये है current assets upon current liability, और इसका जो आइडियल रेशो आता है वो आता है two is to one. Two is to one calculate किया जाता है, यानी कि तो करंट एसेट्स हमारी डबल होनी चाहिए और करंट लायबिलिटी हमारी सिंगल होनी चाहिए। मतलब दो लाख की अगर करंट एसेट्स है तो एक लाख की करंट लायबिलिटी होनी चाहिए। हमारे पास करंट लायबिलिटी को पे करने के लिए डबल मार्जिन चाहिए होता है, तो ये बेस्ट माना जाता है। बट ये कहें कि यार ये बेस्ट ही है, ये तो आइडियल रेशो है। आइडियल रेशो का मतलब है ये बेस्ट रेशो माना जाता है, बट अगर ये कम और ज्यादा होता है तो उसका एक रीजन होता है तो क्यों है शॉर्ट टर्म में। बट हमारी पोजीशन जो अगर कंपनी की अच्छी पोजीशन कही जाती है, कंपनी इस पोजीशन पे है तो बहुत अच्छी पोजीशन पे, ठीक है। अब आता है liquid ratio, liquid assets upon current liability, इसका रेशो होता है वन इज टू वन। अब देखो करंट एसेट्स में क्या आती है, करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी तो दोनों जगह कॉमन है, तो पहले समझा देता हूँ करंट एसेट्स क्या है। करंट एसेट्स हमारी ट्वेल्व मंथ्स के अंदर चलती है, ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर जितनी भी पेमेंट होती है वो करंट एसेट्स के अंदर आ जाती है, यानी कि जो पैसा बारह महीने के अंदर मेच्योर्ड हो रहा है तो वो करंट लायबिलिटी में, सॉरी करंट एसेट्स में माना जाएगा। अच्छा, ये जो हमारी लिक्विड रेशो है, लिक्विड रेशो को हम और भी नाम से जानते हैं, लिक्विड रेशो को क्विक रेशो, एसेट रेशो, ये भी कहते हैं इसको। अब इसको देखें, करंट एसेट्स में करंट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, current investment, short term investment, marketable security जिसमें शेयर्स वगैरह आते हैं हमारे, इन्वेंट्रीज। इन्वेंट्री में ध्यान रखना है, इन्वेंट्री कहते हैं स्टॉक्स को, पर अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो कंपनी में अब जो वर्ड आपने पहले स्टॉक वर्ड पढ़ा था, अब स्टॉक नहीं बोलेंगे, अब इसे इन्वेंट्री बोलते हैं। जैसे सेल्स नहीं बोलते, अब बोलते हैं सेल्स की, सेल्स का नाम क्या है, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। क्या बोलते हैं इसे, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो इन्वेंट्री में excluding loose tools and store and spares, question में कई बार दिया होगा आपको, स्टोर्स भी दिए होंगे, स्पेयर्स पार्ट्स भी दिए होंगे, तो इन्वेंट्री से एक्सक्लूड कर देंगे इसे, इन्वेंट्री में ये इंक्लूड नहीं होते, इन्वेंट्री से माइनस कर देते हैं। नेक्स्ट आता है ट्रेड रिसीवेबल, जिसमें बी आर, बिल्स रिसीवेबल कहते हैं इसको। सन्ड्री डेटर्स ध्यान रखना है, जो यहाँ पे सन्ड्री डेटर्स आएंगे वो लेस प्रोविजन होके आएंगे, यानी कि अगर इस क्वेश्चन में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट दिया है तो ये माइनस होगा पहले। फिर short term loans and advance, अगर हमने किसी को शॉर्ट टर्म के लिए लोन्स दिया है वो भी करंट एसेट्स का ही पार्ट है। Cash in hand, cash in bank, cash equivalents, ये सब इसके ही पार्ट है। अदर करंट एसेट्स में प्रीपेड एक्सपेंसेस और एक्रूड इनकम आ जाता है। अब आती है करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी में शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, जिसमें बैंक ओवरड्राफ्ट या कैश क्रेडिट, कैश क्रेडिट कहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए हमने बैंक से लोन लिया है। ट्रेड पेबल जिसमें बिल्स पेबल आ जाता है, सन्ड्री क्रेडिटर्स आ जाते हैं। शॉर्ट टर्म प्रोविजन में प्रोविजन फॉर टैक्स, ये आपने पढ़ा होगा कैश फ्लो में। अदर करंट लायबिलिटी जिसमें आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, अनक्लेम्ड डिविडेंड या कॉल्स इन एडवांस, ये इसमें आता है। तो ये देखा आपने कि यहाँ हो गया। लेकिन अगर बात करता हूं अब मैं लिक्विड एसेट्स की, तो लिक्विड एसेट्स को आप नोट कीजिए, और जो ऑनलाइन व्यूअर सिस्टम वीडियो देख रहा है वो आप भी नोट कीजिए बेटा, बोर्ड को फिर दोबारा रब करना पड़ेगा मुझे। तो लिक्विड एसेट्स में केवल दो ही चीजें ध्यान रखनी है। लिखो liquid assets is equal to current assets minus inventory और प्रीपेड एक्सपेंसेस, बस।
एक बार और बोल रहा हूं, liquid assets is equal to current assets minus inventory minus prepaid expenses. बस ये दो आइटम माइनस करते हैं तो हमारी क्या निकल के आ जाती है, लिक्विड एसेट्स। तो ये दो फार्मूले हो गए और एक रेशो मेरा कंप्लीट होता है, ठीक है। और जो ऑनलाइन व्यूअर्स है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर मैं आपको एक टेक्निक्स बताऊंगा फार्मूलोज को निकालने की। तो ठीक है, तो अगली क्लास में हम इसके क्वेश्चंस कराएंगे, तब तक ये फार्मूले सारे दिमाग में सेट कर लो और कुछ शॉर्टकट टेक्निक्स भी बताऊंगा मैं आपको ratios करते समय। बहुत सारे फार्मूले याद नहीं होते, कई बार क्वेश्चनों के बीच में ना कई सारे फार्मूलेज आएंगे तो वहां पे आपको थोड़ी दिक्कत आने वाली है। तो अगली क्लास को आप बिल्कुल मिस ना करें, ताकि उसमें मैं सारी टेक्निक्स बताऊंगा, शॉर्ट टेक्निक्स बताऊंगा। और थैंक यू वेरी मच। और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो यार वीडियो को लाइक कीजिए और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें, बलोनी सर के नाम से ही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, वंदे मातरम, जय भारत।